हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं goldfish को हम बाउल में रख सकते हैं या फिर नहीं, एयर पंप के बिना, फिल्टर के बिना, हीटर के बिना हम goldfish को बाउल में रख सकते हैं या फिर नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, goldfish को आप बाउल में नहीं रख सकते। goldfish के लिए मिनिमम ट्वेंटी गैलन का टैंक रिक्वायर्ड है, लेकिन बहुत सारे लोग टैंक अफोर्ड नहीं कर पाते, बजट का प्रॉब्लम रहता है, तो इसलिए वो लोग goldfish को बाउल में रखते हैं। तो जो लोग goldfish को बाउल में रखते हैं उनको बता दूं कि goldfish बाउल में ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ट्राई करना है कि goldfish को बाउल में लॉन्ग टाइम तक ज़िंदा रखने का। तो फ्रेंड्स, आप goldfish को बाउल में लॉन्ग टाइम तक ज़िंदा कैसे रख सकते हैं? तो फ्रेंड्स, आज हम कुछ पॉइंट बताएंगे जिससे आप goldfish को लॉन्ग टाइम तक ज़िंदा रख सकते हैं। फ्रेंड्स, बाउल में वाटर कम होगा, इसलिए फ्रेंड्स ऑक्सीजन का कमी दिखाई देगा। फ्रेंड्स, जब बाउल के अंदर ऑक्सीजन कम हो जाएगा तो आपकी फिश गैस्पिंग करेगी और फ्रेंड्स बाउल के अंदर सीख होके बैठ जाएगी। तो आपको क्या करना है, एक लाइव प्लांट उस बाउल के अंदर आपको ऐड करना है। इससे फ्रेंड्स ऑक्सीजन का कमी कुछ कम होगा। फ्रेंड्स, हो सके तो आप एक एयर पंप बाउल में लगा दें। फ्रेंड्स, बाउल में goldfish को ओवर फीडिंग ना करें, क्योंकि फ्रेंड्स goldfish बहुत ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करता है। इसलिए फ्रेंड्स आप ज़्यादा ओवर फीडिंग करेंगे तो goldfish ज़्यादा पॉटी करेगा। इससे फ्रेंड्स पानी भी ख़राब होगा और पानी में एमोनिया लेवल भी बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स goldfish को ओवर फीडिंग ना करें, वन टाइम फीड करें। अगर फ्रेंड्स आप goldfish को बाउल में रख रहे हैं तो goldfish को वन टाइम फीड करें। फ्रेंड्स, बाउल में goldfish को लॉन्ग टाइम ज़िंदा रखने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है वाटर। फ्रेंड्स, बाउल का वाटर हमेशा आपको क्लीन रखना पड़ेगा। अगर फ्रेंड्स आपका बाउल का वाटर गंदा होगा तो goldfish स्ट्रेस में आ सकता है। इसलिए फ्रेंड्स बाउल का वाटर हमेशा क्लीन रखें। फ्रेंड्स, आप हर दो दिन में ten to twenty percent water bowl का चेंज करें। इससे फ्रेंड्स आपका बाउल का वाटर भी गंदा नहीं होगा और बाउल में ऑक्सीजन जाता रहेगा। फ्रेंड्स, आप अगर जानना चाहते हैं कि goldfish का केयर कैसे करते हैं तो आपको एंड स्क्रीन में वीडियो मिल जाएगा और फ्रेंड्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फ्रेंड्स, मैं और एक बार बता देता हूँ कि goldfish को आप बाउल में नहीं रख सकते। आप अगर टैंक अफोर्ड कर सकते हैं तो आप टैंक खरीद लें।
फ्रेंड्स, goldfish के लिए आपको मिनिमम 20 गैलन का टैंक खरीदना पड़ेगा। फ्रेंड्स, आपका अगर बाउल है तो बाउल में एक एयर पंप ज़रूर लगा लें। और फ्रेंड्स, फिल्टर तो आप बाउल में नहीं लगा सकते। और आप अगर हीटर लगाना चाहते हैं तो बाउल में आप हीटर नहीं लगा सकते। आपका अगर छोटा बाउल है तो आप बाउल में हीटर नहीं लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप बात करेंगे कि आप बाउल का टेम्परेचर, मतलब बाउल का जो वाटर है उसका टेम्परेचर कैसे मेंटेन करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप खिड़की, दरवाज़ा, फैन फैन के नीचे बाउल को मत रखिए, क्योंकि फ्रेंड्स खिड़की दरवाजे से जो सूरज का जो किरण होता है वो बाउल के ऊपर पड़ सकता है, इसलिए टेम्परेचर हाई हो सकता है। और फ्रेंड्स, आप अगर फैन के नीचे रखेंगे बाउल को तो बाउल का जो टेम्परेचर है वो लो हो सकता है, इसलिए फ्रेंड्स आप फैन के नीचे खिड़की दरवाजे के पास बाउल को ना रखें। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.